नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Realme Naso N65 5G vs Samsung Galaxy A14 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो N65 5G में 6.52 इंच जब की A14 5G में 6.6 इंच की लेंध मिलती है विडि की बात करें तो N65 5G में 3 इंच जब की A14 5G में 3.07 इंच की विडि मिलती है बात करें थिकनेस की तो N65 5G में 0.31 इंच जब की ए 14 5G में 0.36 इंच की थिकनेस मिलती है जो की N65 5G से ज़्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो N65 5G में 190 ग्राम जब की ए 14 5G में 201 ग्राम का वेट देखने को मिलता है जो की N65 5G से ज़्यादा है चलिए, अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो N65 5G में इस LCD जबकि A14 5G में PLS LCD की डिस्प्ले मिलती है आस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो नौ मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो N65 5G में 6.67 इंचेज जबकि A14 5G में 6.6 इंचेज मिलती है डिस्प्ले रेशियो नौ मिलता है Screen to Body Ratio N65 5G में 85.2 तीन प्रतिशत जबकि A14 5G में 80.4 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो N65 5G में 264 प्रति इंच जबकि A14 5G में 400 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें में कैमरा की तो N65 5G में 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा और आखे में सेकंडरी कैमरा देखने को मिलता है और A14 5G की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, मैक्रो कैमरा और आखे में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो की सेलफी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की चार डिफरेंट पीचर्स मिलते हैं आए अब बात करते हैं हार्डवेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे हार्डवेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाये तो फोन में सबसे इंपोर्टन पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं GPU की बात करें तो N65 5G में Mali G57 MC2 जबकि A14 5G में Mali G68 MP2 मिलता है चिप सेट की बात करें तो N65 5G में MediaTek Dimensity 6300 और A14 5G में Samson Exynos 1330 मिलता है बात करें RAM की तो N65 5G में 2 option देखने को मिलता है जिसमें 4GB 6GB की RAM मिलती है जबकि A14 5G में 3 option देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 6GB, 8GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो N65 5G में 126GB की Storage मिलती है जबकि A14 5G में 2 विकल्ग देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 126GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो N65 5G में up to 2TB जबकि A14 5G में up to 1TB है Operating System की बात करें तो N65 5G में Android V14 जबकि A14 5G में Android V13 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो N65 5G में 2 Colors जबकि A14 5G में 3 Colors option मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें Price की तो N65 5G में 2 Varen't देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 11,499 रूपीज 6 GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 12,499 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें A14 5G की तो उसमें 4 Varen't देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 64GB स्टोरेज के साथ 12,499 रूपीज 4 GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 15,499 रूपीज 6 GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 15,999 रूपीज 8 GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 17,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme Nazo N65 5G में 8 फायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है जब की बात कथे Samsung Galaxy A14 5G की तो उसमें 8 फायदे और 8 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करे है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में A14 5G आगे है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रांट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मंस में N65 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें रियल मी 12 5G है दुसरा Samsung Galaxy M14 4G है तीसरा Samsung Galaxy M15 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Vivo Y200 ही 5G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी फिर दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृप्याय से लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले